हम लोग गए थे पटना हाई कोर्ट में, क्रिमिनल मिसलेनियस हमने फाइल किया था क्वेश्चनिंग के लिए। उसी क्वेश्चनिंग में यह आदेश पारित हुआ है, अरेस्टिंग पर स्टे हुई है और नेक्स्ट हियरिंग पुनः कल ही होगी।
मुजफ्फरपुर के राजद नेता के अपहरण कर मारपीट के मामले में साहेबगंज के BJP विधायक raju singh को पटना हाई कोर्ट ने तत्काल बड़ी राहत दी है। आपको बता दें कि आज पटना हाई कोर्ट ने साहेबगंज के BJP विधायक raju singh की गिरफ्तारी पर तत्काल रोक लगा दी है। पूरे मामले पर बात करने के लिए मुजफ्फरपुर में raju singh के अधिवक्ता विनोद कुमार हमारे साथ मौजूद है। क्या है सर, पूरा क्या आदेश आया है पटना?
देखिए, प्राथमिकी पारू 231/23 के खिलाफ हम लोग गए थे पटना हाई कोर्ट में, क्रिमिनल मिसलेनियस हमने फाइल किया था क्वेश्चनिंग के लिए। उसी क्वेश्चनिंग में यह आदेश पारित हुआ है, अरेस्टिंग पर स्टे हुई है और नेक्स्ट हियरिंग पुनः कल ही होगी।
जी, तो क्या उसका आदेश निकल गया? उसको
आदेश अभी तक नहीं निकला है। आज का आदेश है, कल तक आना चाहिए।
आगे क्या कुछ प्रक्रिया होगी इसको लेकर?
आगे प्रक्रिया क्या होगी, दोनों पक्ष स्टेट को हम लोग पार्टी बनाए हुए हैं, स्टेट के तरफ से जो पदाधिकारी उपस्थित होंगे सुनवाई होगी, जो मेरिट होगा केस का क्वेश्चनिंग होगा, नहीं मेरिट होगा नहीं होगा।
उनके घर पर जो इश्तेहार लगाया गया था उसको लेके क्या कार्रवाई होगी?
अभी तो इश्तेहार जो लगा हुआ था वो एक प्रक्रिया है, हो रही है प्रक्रिया, लेकिन अब उसका प्रभाव अभी समाप्त हो जाएगा। अगर हमारा अरेस्टिंग अगर कंटिन्यू कर गया तो एक तरह से ये समझिए कि अब कुर्की जब्ती वगैरह की कार्रवाई तत्काल नहीं होगी।
जी जी, ये कितने दिनों के लिए गिरफ्तारी पर रोक लगाई गई है फिलहाल?
देखिए, वो तो कोर्ट की बात है, कोर्ट अगर तुरंत सुन ले, तुरंत डिसीजन हो जाए तो बात खत्म हो जाएगी।
जब तक कोर्ट में सुनवाई नहीं होगी तब तक गिरफ्तारी पर रोक लगाई।
तब तक के लिए गिरफ्तारी होगी, स्थगित रहेगी।
तो जैसा कि आप सुन रहे थे कि उनके अधिवक्ता बता रहे थे कि जब तक हाई कोर्ट में मामले को लेकर सुनवाई नहीं होगी तब तक साहेबगंज के BJP विधायक raju singh की गिरफ्तारी पर हाई कोर्ट के द्वारा रोक लगा दी गई है। तो आपको बता दें कि BJP के साहेबगंज से BJP के विधायक जो है raju singh, उनके लिए एक बड़ी राहत मिली है, उनको एक बहुत राहत मिली है, जहां पटना हाई कोर्ट ने उनके गिरफ्तारी पर तत्काल रोक लगा दी है।
दरअसल जो एक मुकदमा हुआ पारू में, झूठा केस हुआ, पारू थाना कांड संख्या 231/23, उसके क्वेश्चनिंग के लिए हम लोग ऑनरेबल हाई कोर्ट पटना के लिए गए थे, जहां हमारा पिटीशन पड़ा हुआ था। उसकी हियरिंग हुई, जिसमें तत्काल प्रभाव से उनके गिरफ्तारी पर रोक लगा दी गई है।
BJP विधायक raju singh अपहरण मामले में
यस, अपहरण मामले में।
आरजेडी नेता के। तो अब आगे क्या होगा मतलब इसमें?
आगे उसमें विपक्षियों को, स्टेट को नोटिस हुई है, वो लोग अपीयर होंगे, सुनवाई होगी, फिर जो आदेश होगा होगा।
अनुसंधानकर्ता को भी बुलाया गया है।
निश्चित अनुसंधानकर्ता को उसमें बुलाया गया है, अनुसंधानकर्ता अपना बतावेंगे, अपना पक्ष रखेंगे।